वेलकम बैक टो प्रोबुल्ज दिस इज सागर दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था फॉरेक्स क्या होता है फॉरेक्स मार्केट कैसे काम करता है और आप फॉरेक्स में ट्रेडिंग कैसे स्टार्ट कर सकते हो अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ और ट्रेडिंग के लिए बेस्ट टाइम कौन सा है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ और क्यू बेस्ट है वो भी आपको एक्स्प्लेंड करूँगा दोस्तों फौरेक्स मार्केट हफ्टे में 5 दिन 24 अवर्स शुरू रहता है और साटरेडे संडें क्लोज रहता है इंडियन टाइमिंग की हिसाम से फौरेक्स मार्केट मंदे को सुबद 3.30 एम को स्टार्ट होता है और Saturday को 2.30 a.m. को close होता है इसमें भी दो जोन होते हैं Winter Zone और Summer Zone Winter Zone में मार्केट एक घंटा पहले शुरू होता है और एक घंटा पहले close होता है मतलब Winter Zone में मार्केट मंडे को सुब़ 2.30 a.m. को start होता है और Saturday को 1.30 a.m. close हो जाता है और summer zone में market Monday को 3.30 am को start होता है और Saturday को 2.30 am को close होता है April से लेकर October तक summer zone होता है और October से लेकर April तक winter zone होता है तो I hope कि Forex market का opening and closing time आपको पता चल गया होगा अब हम बात करते कि Forex में कितने sessions होते हैं और उनका timing क्या है उससे पहले में आपको बता दो कि sessions का मतलब क्या होता है दोस्तों Forex दुनिया का सबसे बड़ा financial marketing जहां पर किसी एक center location से ट्रेडिंग नहीं होती है दुनिया भर से ट्रेडिंग होती है तो अलग-अलग countries के exchange का ट्रेडिंग टाइम अलग-अलग होता है जैसे कि अगर आप इंडिया में Forex ट्रेडिंग करते हों इंडिया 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 एक्स्चेंज पे लाइक एंसी और बीएसी में तो हमारा और closing टाइम में आपको बता दूँ उसके बाद हम बात करेंगे Forex में ट्रेडिंग के लिए best time कौन सा है Sydney सेशन स्टार्ट होता है 3.30 a.m. और close होता है 12.30 p.m. Tokyo सेशन स्टार्ट होता है 5.30 a.m. और close होता है 2.30 p.m. London सेशन स्टार्ट होता है 1.30 p.m. और close होता है 10.30 p.m. New York सेशन स्टार्ट होता है 6.30 p.m. और close होता है 2.30 a.m. तो दोस्तों Forex मार्केट के 4 मेजर सेशन का opening and closing time में आपको बता है अब हम बात करते कि Forex ट्रेडिंग के लिए best time कौन सा है तो दोस्तों ट्रेडिंग के लिए best time वो होता है जब maximum traders active हो maximum trades लगे volume और volatility भी ज़्यादा हो तो यसा तब होता है जब 2 sessions overlap होते हैं मतलब 2 sessions same time पे शुरू होते हैं तो दोस्तों सबसे बड़ा overlap तब होता है जब London session and New York session का common time आता है मतलब शाम साड़े 6 बज़े से रात साड़े 10 बज़े तक लगबग 70% से भी ज़्यादा trades इस time में लगते हैं इस time में सबसे ज़्यादा volatility होती है तो साड़े 6 बज़े से रात साड़े 10 बज़े तक best time में trading के लिए mainly London session and New York session के overlapping time में सबसे ज़्यादा trades, volume और volatility होती है बाकी दूसरे sessions के overlapping time में इतनी volatility नहीं होती है market normal रहता है तो साड़े 6 बज़े से साड़े 10 बज़े तक का time best है trading के लिए और second base time है दो फ़ेर को देड़ बज़े जब London session start होता है London दुनिया का सबसे बड़ा trading हवे इसे trading capital of world भी कहते है तो London session जब start होता है उस time पे भी अच्छा खासा market volatile होता है तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया Forex market का opening and closing time Forex sessions और उनके time और trading के लिए best time कौन सा है वो मैंने आपको बताया तो अगर ये information आपको अच्छी लगी हो और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe and hit the bell icon क्योंकि trading and investing के रिटेर regular videos में upload करता हूँ In this words, signing out सागर